Hello everybody, welcome back to Quant Study. I am Mujasim Akhtar. मैं आपका इंग्लिश का जो JKSSB class IV recruitment जो हो रही है उसका जो इंग्लिश वाला पोर्शन है वो आपको कंप्लीट करवा रहा हूँ। आज मेरा सेकंड लेक्चर है उसका किसके ऊपर है, वो है आर्टिकल्स के ऊपर, ठीक है। आर्टिकल्स के ऊपर है मतलब आर्टिकल्स जो हैं वो डिटरमाइनर्स के पार्ट हैं, इसलिए हमने पहले डिटरमाइनर्स लिया था, ठीक है। तो डिटरमाइनर्स वाला लेक्चर आपने नहीं देखा तो आप देख सकते हैं चैनल पे, ठीक है। तो आज हमने पढ़ना है आर्टिकल्स, ठीक है। उससे पहले मैं आपको ये बताना चाहता हूँ कि अगर आपने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है, आप नए हैं तो आप सब्सक्राइब करके नोटिफिकेशन बेल को भी ज़रूर दबाना, क्योंकि आपको जो है हमेशा अपडेट्स मिलते रहें चैनल से। और हाँ, इस चैनल के जो हैं और भी, अ, सोशल मीडिया हैंडल्स हैं इस चैनल के रिलेटेड, जहाँ पे आपको अपडेट्स मिलते रहेंगे, ठीक है। तो आप दूसरे सोशल मीडिया हैंडल्स को भी फॉलो कर सकते हैं, अ, लिंक्स आपको डिस्क्रिप्शन में दिए जाएंगे, ठीक है। तो आप, अ, Telegram चैनल, Facebook वगैरह, Instagram, यहाँ से आप यानी कि सब्सक्राइब कर सकते हैं, फॉलो कर सकते हैं सभी पे, ठीक है। ऑलराइट, सो आज हमने पढ़ना है आर्टिकल्स। तो सबसे पहले बात करते हैं आर्टिकल्स होते क्या हैं। It's very simple. Articles English के वो वर्ड्स होते हैं जो किसी नाउन को डिफाइन करते हैं कि वो स्पेसिफिक है या अनस्पेसिफिक है। स्पेसिफिक और अनस्पेसिफिक क्या होता है? स्पेसिफिक होता है कोई भी ख़ास चीज़, अनस्पेसिफिक होता है जो स्पेसिफाइड नहीं होता है, ठीक है। I hope आप समझ, समझ पा रहे हैं कि मैं क्या कहना चाह रहा हूँ। स्पेसिफिक होता है कोई भी डेफिनेट चीज़, ठीक है, और अनस्पेसिफिक होता है कोई भी indefinite kind of a thing, ठीक है। ऑलराइट, तो मैंने जैसे आपको कहा है कि एग्जाम्पल्स ज़्यादा मैटर करती हैं, ठीक है, तो एग्जाम्पल से आपको समझ भी आता है ज़्यादा, इसलिए हम एग्जाम्पल ले लेते हैं। सबसे पहली, it was a beautiful day, I ate an apple, the apple was tasty. यहाँ पर आप ध्यान देख सक-, दे सकते हैं, यहाँ पर आप स्टार्टिंग में देखिए मैंने it was a beautiful day a use किया है, I ate an apple, an apple, ठीक है, the apple was tasty, the apple was tasty. अब यहाँ पर स्टार्टिंग में अ क्यों आया? क्योंकि ब्यूटीफुल डेज, ब्यूटीफुल जो है वो एक स्पेसिफिक चीज़ नहीं है, ठीक है। और यहाँ पर भी एक चीज़ आपको और याद रखनी है कि ब्यूटीफुल जो है इसका जो स्टार्टिंग, ब्यूटीफुल का जो स्टार्टिंग है वो कि-, किससे यूज़ हो रहा है, मतलब वो, अ, स्टार्टिंग जो है इसकी साउंड जो है वो कौन सी साउंड है, कॉन्सोनेंट साउंड, इसलिए हम यहाँ पर ए यूज़ करते हैं। वैसे वो मैं आपको आगे भी बताने वाला हूँ, वो टेंशन लेने की बात नहीं है, ठीक है। और आगे क्या है, I ate an apple.
Ate an apple. यहाँ पर जो है आपको याद रखना है एप्पल की जो स्टार्टिंग हो रही है वो किस साउंड से हो रही है, वॉवल साउंड से, इसलिए एन आया, ए नहीं आया, द नहीं आया। अब यहाँ पर एप्पल को इंट्रोड्यूस करते करते हमने एन यूज़ किया, लेकिन अब यहीं पे हम क्या यूज़ कर रहे हैं, the apple was tasty. Apple के साथ ही हमने एन भी यूज़ किया, एप्पल के साथ ही हमने द भी यूज़ किया, तो कंफ्यूजिंग हो गया ना। लेकिन आपको इसमें भी डरने की ज़रूरत नहीं है, क्योंकि द जो है पहले क्या था, एप्पल जो है पहले क्या था, वो, वो पहले अनस्पेसिफिक था, हमें नहीं पता था कौन सा apple. Now we know that which apple, ठीक है, अब पता है कि कौन से एप्पल की बात मैं कर रहा हूँ। हम उस एप्पल की बात कर रहे हैं जो मैंने ऑलरेडी खाया था, ठीक है, इसलिए हम यहाँ पर अब ये स्पेसिफिक बन गया, तो यहाँ पर हम इसलिए क्या यूज़ कर रहे हैं, द यूज़ कर रहे हैं, ठीक है। आई होप आपको समझ में आ गया। नेक्स्ट बात करते हैं आर्टिकल्स की। जो टाइप्स होती हैं वो दो होती हैं, जैसे मैंने आपको पहले बताया, द डेफिनेट आर्टिकल्स और indefinite articles. Alright, so the definite article क्या होता है? Def-, the definite article is the word the. Definite article क्या है? जो इंग्लिश का वर्ड द है उसी को हम डेफिनेट आर्टिकल कहते हैं। इसका मतलब यह है कि द को हम उस time यूज़ करते हैं जब हम डेफिनेट नाउन्स यानी कि स्पेसिफिक नाउन्स के बारे में बात करते हैं, ठीक है। और डेफिनेट आर्टिकल जो है वो सिंगुलर, प्लूरल या अनकाउंटेबल नाउन्स के पहले यूज़ हो सकता है। आपको सिंगुलर प्लूरल का पता होगा, अनकाउंटेबल का भी आपको पता होगा कि ये क्या होते हैं, ठीक है। मुझे एक्सप्लेन करने की आई होप ज़रूरत नहीं है, लेकिन अगर आपको कोई डाउट्स रहते हैं, जैसे कि मैं आपको हमेशा बोलता रहता हूँ, you can ask me in the comments, I am there for you to answer the questions, okay. Please do not worry about those things, ठीक है। Okay, now let's talk about its examples. The color of your bike is too good. I like blue. The color of your bike is too good. I like blue. Now we know which bike we are talking about and which color we are talking about. अभी हमें पता है हम कौन सी बाइक के बारे में बात कर रहे हैं और उसके कौन से कलर की, क्योंकि अगर हमें कलर ही नहीं पता होता तो हम कैसे बोल सकते ये अच्छा है उसका कलर, ठीक है। और आगे मेंशन भी किया है आई लाइक ब्लू, ठीक है, इसलिए ये स्पेसिफिक बन गया कलर, तो हम क्या यूज़ कर रहे हैं, द यूज़ कर रहे हैं। सिमिलरली सेकंड एग्जांपल में आई सॉ अ बॉय, हाँ यहाँ पर क्या है, अ यूज़ हुआ है पहले, ठीक है। अब अनस्पेसिफाइड है ना, बॉय तो कोई भी हो सकता है, लेकिन यहाँ पे अनस्पेसिफाइड पहले है तो इसलिए ए यूज़ कर रहे हैं। The boy was running very fast.
अब जो है वो स्पेसिफिक बन गया, जैसे हमने वहाँ एप्पल की एग्जांपल ली थी तो इसलिए यहाँ पर द आया, ठीक है। उसी तरह से तीसरी एग्जांपल ये है कि the Taj Mahal is very beautiful, ठीक है। तो ताजमहल जो है वो एक यूनिक ऑब्जेक्ट है, ठीक है, यूनिक चीज़ है, तो इसलिए यहाँ पर हम क्या यूज़ कर रहे हैं, द, मतलब वो एक डेफिनेट चीज़ है, आ, क्या बोल सकते हैं हम इसको, स्पेसिफिक चीज़ है ये, ठीक है। तो ये आ गए हमारे डेफिनेट। ऑलराइट, सो अब बात करते हैं किसकी, द इनडेफिनेट आर्टिकल्स की, ठीक है। तो the indefinite articles takes two forms, हमेशा ये दो फॉर्म्स में आती हैं, यानी कि ए और एन जो हैं ये इसकी दो फॉर्म्स आती हैं, किसकी, इनडेफिनेट आर्टिकल्स की। या, या आपको याद रखना है, समझना है। अब ए की बात करें तो वो हमेशा कॉन्सोनेंट साउंड्स, जो भी नाउन या कोई भी वर्ड जो है वो अगर कॉन्सोनेंट साउंड्स निकालती हैं तो वो वर्ड्स के पहले हम ए यूज़ करते हैं। याद रखना कॉन्सोनेंट साउंड्स, यहाँ पे बहुत लोग कंफ्यूज होते हैं कि कॉन्सोनेंट जिसके पीछे आता है बस वहाँ पे हम, मतलब जिसकी स्टार्टिंग में कॉन्सोनेंट होता है वहाँ पे हम ए यूज़ कर सकते हैं, लेकिन कॉन्सोनेंट साउंड आपको याद रखना है। कॉन्सोनेंट साउंड क्या होता है, जैसे कि मैं आपको बात करता हूँ ऑनेस्ट की, ठीक है, यहाँ पर आप ए यूज़ नहीं कर सकते क्योंकि यहाँ पर आवाज़ निकल रही है वॉवल की, तो यहाँ पर क्या हम यूज़ करेंगे, एन। तो इससे क्या समझ आता है, एन जो है वो किसके पहले आता है, वॉवल साउंड्स जिस वर्ड की निकलती हो स्टार्टिंग में, इनिशियली वॉवल जो साउंड निकल, जिसकी साउंड निकलती हो तो उसके पीछे हम एन लगाते हैं। यही बात आपको याद रखनी है, ठीक है, यहाँ पे आपको कंफ्यूज नहीं होना है। ए कॉन्सोनेंट साउंड्स के पीछे और एन वॉवल साउंड्स के पीछे, ठीक है। अच्छा, अब ये मैटर नहीं करता कि वर्ड जो है वो कोई एडजेक्टिव है या नाउन है या एडवर्ब है या कुछ और, रूल जो है हर एक के लिए सिमिलर है, ठीक है। Okay, now let us see the examples. Example क्या है, please hand me a book, any book will do. अब यहाँ पे भी स्पेसिफाइड भी नहीं है, इसलिए यहाँ पर हम क्या यूज़ करेंगे, अ यूज़ करेंगे। एन क्यों नहीं यूज़ करेंगे, क्योंकि बुक जो है, इस ये जो इनिशियली बुक है ये बी से स्टार्ट हो रहा है और बी की ही आवाज़ निकाल रहा है, ब की आवाज़ निकाल रहा है, विच मीन्स किसकी आवाज़ निकाल रहा है, कॉन्सोनेंट की आवाज़ निकाल रहा है, तो इसलिए हम यहाँ पे क्या यूज़ कर रहे हैं, अ यूज़ कर रहे हैं, ठीक है। सेकंड एग्जाम्पल लेते हैं, please hand me an autobiography, ठीक है, please hand me an autobiography, यहाँ पर किसकी साउंड निकल रही है, ए की साउंड निकल रही है, अ की साउंड निकल रही है, विच विच इज़ वॉवल, ठीक है, वॉवल की साउंड निकल रही है तो मतलब हम एन यूज़ कर सकते हैं, इसलिए हमने यहाँ पे एन यूज़ किया। एनी ऑटोबायोग्राफी विल डू। और हम स्पेसिफिक चीज़ के बारे में बात नहीं कर रहे हैं, स्पेसिफिक ऑटोबायोग्राफी के बारे में कोई भी चलेगी, ठीक है। तो ये हो गया हमारा इनडेफिनेट आर्टिकल्स, ठीक है। ओके, सो अब मैं आपको क्या करता हूँ, आपको कुछ एग्जांपल्स बताता हूँ। सारी एग्जांपल्स एक्सप्लेन नहीं करूँगा, कुछ कुछ एग्जांपल्स एक्सप्लेन करूँगा जिससे आप समझ जाएंगे। ओके, जैसे कि पहली example, a bike, not an bike. यहाँ पर हम एन बाइक यूज़ नहीं कर सकते क्योंकि साउंड आपको पता है किसकी निकल रही है, कॉन्सोनेंट की। A U R L, U R L, य, य की साउंड निकल रही है, वाई की साउंड निकल रही है, राइट। तो यहाँ पर क्या हम एन यूज़ नहीं कर सकते, यहाँ पर भी हम अ यूज़ कर सकते हैं, ठीक है। उसके बाद a girl, a person, a student, a university, a unique person. University और यूनिक पर्सन में यहाँ पे आपको ध्यान देने वाली बात वही हो गई जैसे हमने पीछे यू आर एल का किया, वैसे यहाँ पे ये है यूनिक पर्सन, ठीक है। यूनिवर्सिटी, वो भी साउंड किसकी निकाल रही है, कॉन्सोनेंट, ठीक है। यूनिवर्सिटी भी किसकी साउंड निकालती है, कॉन्सोनेंट। ये जो वर्ड है ये किसकी साउंड निकालता है, कॉन्सोनेंट की। उसी तरह यूनिक पर्सन, यूनिक ये किसकी निकाल रहा है, ये भी कॉन्सोनेंट साउंड निकाल रहा है, ठीक है। ओके, सो अब थोड़ा इसकी डिस्क्रिप्टिव एग्जांपल्स लेते हैं। पहली एग्जांपल है I am a teacher. It means that I am a member of large group known as teachers. मतलब मैं ऐसे ग्रुप का मेंबर हूँ जिनको टीचर्स कहते हैं, और ये जो है ग्रुप बहुत बड़ा होता है टीचर्स का, इसलिए मैं उनमें से एक हूँ, so I will say a teacher, ठीक है। Okay, now second example, would you like a drink, a drink, ठीक है। आप आपको समझ में आ रहा होगा। I have finally got a good job, a good job, because specific नहीं है, कोई भी गुड जॉब हो, हो सकती है, ठीक है। उसके बाद an elephant and a mouse fell in love, an elephant and a mouse mouse sorry an elephant and a mouse fell in love, a mouse, ठीक है। माउस तो बहुत सारे हो सकते हैं, ठीक है, स्पेसिफिक नहीं है। Raju is a doctor, okay. Rashid is training to be an engineer, an engineer, यहाँ पर हम एन यूज़ किया हमने, कहाँ पे, trying to be an engineer, because यहाँ पर साउंड वॉवल की निकल रही है इंजीनियर वर्ड में। He wants to be a dancer, a dancer, ठीक है। I am a unique person, he is a great man, my brother is an M B A. ये आ गई एग्जाम्पल्स किसकी, अ की। अच्छा, अब बात करते हैं एन की। एग्जाम्पल्स लेते हैं direct. When I was at the zoo I saw an elephant. जब मैं ज़ू पे था I saw an elephant, not a specific elephant, elephant, an elephant. उसके बाद वो स्पेसिफिक बन सकता है आगे अगर हम इसमें ऐड करें कुछ तो। Okay, second example, he is an actor. Third example, she didn't give get an invitation. Fourth example, I saw an eagle at the zoo. तो अभी तक हमने आर्टिकल्स में पढ़ा ए, एन और द के बारे में। द को थोड़ा सा हम और, अ, डिस्क्रिप्टिव वे में करते हैं, थोड़ा सा ही, ज़्यादा नहीं, क्लास 4 की RECRUITMENT के हिसाब से करेंगे, ठीक है। पहला जो इसमें कैसे यूज़ करना है आपको, प्लूरल कंट्री नेम्स जो होंगे उनसे पहले आपको द यूज़ करना है, जैसे कि the United States of America, ठीक है, इससे पहले हम द यूज़ कर रहे हैं, ठीक है। रिवर्स, ओशन, सीज या माउंटेन्स से पहले भी आप क्या यूज़ करेंगे, द ही यूज़ करेंगे, जैसे कि द हिमालयाज, द शिवालिक्स एटसेट्रा, ठीक है। उसी के बा-, उसी तरह स्कूल के बीच में जब ऑफ आए, स्कूल का मतलब ये है कि कोई भी यूनिवर्सिटी हो, कोई भी कॉलेज हो, उसको हम यहाँ पर स्कूल के नाम से जान रहे हैं, ठीक है। उसके बीच में हम क्या यूज़ करते हैं, द, ठीक है। सॉरी, उसके बीच में नहीं, उससे स्टा-, पहले हम क्या यूज़ करते हैं, द यूज़ करते हैं, जैसे कि द यूनिवर्सिटी ऑफ दिल्ली, ठीक है। ओके, चौथा किस में यूज़ होता है ये, यूनिक ऑब्जेक्ट्स जो होते हैं, जैसे कि द अर्थ। पहले मैंने आपको बताया था द ताजमहल की एग्जांपल ली थी हमने द में। उसी तरह से, अ, द अर्थ आ गया, द सन आ गया, ये सब जो हैं ये क्या हैं, यूनिक ऑब्जेक्ट्स हैं, इसीलिए हम यहाँ पे क्या यूज़ कर रहे हैं, we are using here the before those nouns, ठीक है, जो यूनिक ऑब्जेक्ट्स हैं उनसे पहले, ठीक है। ओके, अब इसको हम कहाँ पे यूज़ कर सकते हैं, part of a larger group. किसी भी, उम, बड़े ग्रुप को डिफाइन करने में, यानी कि वहाँ पे अगर हम किसी एक पार्ट को डिफाइन कर रहे हों एक लार्जर ग्रुप में, तो वहाँ पर हम क्या यूज़ कर सकते हैं, वहाँ पे भी हम द यूज़ कर सकते हैं। जैसे वन ऑफ द, uh, टीचर्स, ठीक है, वन ऑफ द ग्रेटेस्ट मैन, ये जो क्या है मैन, ग्रेटेस्ट मैन, यहाँ पर क्या ग्रेटेस्ट मैन जो है बहुत ज़्यादा, मतलब ये क्या है, लार्जर ग्रुप है। टीचर्स क्या है, लार्जर ग्रुप है, तो यहाँ पर हम क्या यूज़ कर रहे हैं इसलिए द। या फिर हम यहाँ पर सम ऑफ द टीचर्स बोल सकते हैं, ठीक है। इसी तरह से आपको ये यूज़ करना है यहाँ पे द, ठीक है। ये हो गए हमारे जो, मतलब इसके थोड़ा डिस्क्रिप्शन में हमने पढ़ा इसको द को।
ओके, द की तो बात हो गई कंप्लीट। अब हम थोड़ा ज़ीरो आर्टिकल पढ़ते हैं। ज़ीरो आर्टिकल क्या होता है? ज़ीरो आर्टिकल होता है नो आर्टिकल, जहाँ पे हम कोई आर्टिकल ही यूज़ नहीं करते उसी को हम कहते हैं ज़ीरो आर्टिकल। और ये किस केस में होता है? जब नाउन को, जैसे मैंने आपको बताया कि जब नाउन के कैरेक्टरिस्टिक्स इस हिसाब से नहीं है जहाँ पर हम ए भी यूज़ नहीं कर सकते, एन भी नहीं यूज़ कर सकते और द भी नहीं, वहाँ पे हम क्या यूज़ करते हैं? No article, that is called zero article. Okay, जो एग्जिस्ट ही नहीं करता आर्टिकल, उसको कहते हैं हम ज़ीरो आर्टिकल। अब इसके यूजेस हम कहाँ कहाँ पे कर सकते हैं? जैसे पीपल में हम कर सकते हैं इसको यूज़, लोगों में, लोगों के नाम में यूज़ कर सकते हैं हम, ठीक है, लोगों के नाम से पहले यूज़ कर सकते हैं, आई I mean mean, जैसे कि Mary, Bill, Joseph. Okay, places में भी हम इसको यूज़ कर सकते हैं, जैसे जुपिटर है, रशिया है, बैंकॉक है, Heathrow airport, Cambridge University, Waterloo station. कुछ कुछ ऐसी जो हैं एक्सेप्शंस होती हैं जहाँ पर हम इसको यूज़ करते हैं। स्ट्रीट्स में हम इसको यूज़ कर सकते हैं, जैसे कि Oxford Street, Wall Street, Piccadilly Circus, ठीक है। इतना जो है आपको हाई लेवल का आने वाला है नहीं, आई नो दैट, लेकिन फिर भी मैं आपको बता, बता रहा हूँ, ठीक है। उसके बाद हम बात करते हैं लैंग्वेजेस की। लैंग्वेजेस में आ सकता है इंग्लिश से पहले नो आर्टिकल, रशियन से पहले नो आर्टिकल, ठीक है। अब एकेडमिक सब्जेक्ट्स में भी ये यूज़ हो सकता है, ठीक है। किसमें? एकेडमिक सब्जेक्ट्स में, जैसे कि हिस्ट्री, लॉ, फिजिक्स। यहाँ पर एकेडमिक सब्जेक्ट्स क्या होते हैं? वही सब्जेक्ट्स जो आप कॉलेज स्कूल में पढ़ते हैं उनको हम कहते हैं एकेडमिक सब्जेक्ट्स। हाँ, अब ये डेज़ और मंथ से पहले भी यूज़ होता है, नो आर्टिकल यूज़ होता है, ठीक है, जो एग्जिस्ट ही नहीं करता वो यूज़ होता है। जैसे कि मंडे से पहले आएगा, नवंबर से पहले आएगा, नो आर्टिकल, ठीक है। तो आई होप आपको समझ में आ गया। अच्छा, अब जो आपको स्क्रीन पे क्वेश्चंस दिख रहे हैं, आठ क्वेश्चंस दिख रहे हैं आपको, जो आपको फिलअप करना है यहाँ पे, वो हैं आर्टिकल्स, और आपको अच्छे से देख के इनको कमेंट बॉक्स में आंसर करना है। अगर आपका आंसर गलत भी हो जाता है तो कोई बात नहीं, I have already told you I will clear all your doubts, I will try to clear them, ठीक है। अगर कोई भी डाउट्स हैं तो आपको आंसर करने ही करने हैं, ऐसे नहीं छोड़ना नहीं होता है, आंसर करना होता है, ताकि आपको उस time पे याद आने में मतलब, अ, मदद हो जाती है, ठीक है। उस time पे आपको ईज़िली वो याद आ जाता है कि हाँ ऐसे किया था, तो उससे आपको सभी याद आ जाता है कि कैसे है, क्यों आएगा, ठीक है। तो आप कमेंट्स में ज़रूर बताएं। ओके, सो आई होप आपको पूरा समझ में आ गया। Thank you so much for watching this video. I will see you in the next video.